सिक समाज द्वारा मारपीट से नाराज आदिवासी समाज के लोगों ने चीनो रोड बारोल गाउं के पास किया सड़क पर चक्का जाम देहात थाना पुलिस फर्यादी को एफायार कराने के लिए ले जा रही थी थाने तभी भीर में से किसी अग्यात व्यक्ती ने किया पत्राव देहात थाने में पदस्थ एसाई नन किशोर जा को लगी चोट, घायल एसाई के सर में आई चोट प्रक चलाने से मना करने पर जस्वंद, मंदी, मलकीत, बब्बु और मुर्ली सिखने की थी मारपीट इस संबंद में जब पुलिस से जानकारी ली गई तो बताया कि किसी भी प्रकार का कोई बल प्रयोग नहीं किया गया, नहीं कोई लाठी चार्ज किया गया, समझाईश के बाद चक्ता जाम खुल गया, इसी दोरान भीर में से किसी ने पत्राव किया, जिसके चलते हमारे एक केसाई की सिर में चोटा ही है, बितरवार मध्य प्रदेश से के के शर्मा की रिपोर्ट देखते रही आपका अपना चैनल आंचलिक खबरे अपनों की खबर आप तक, आज गुलियाई गाओं के आदिवासी एवन सरदानों के बीच आप पस में जगड़ा हो गया था, जमीन की बात को लेके, जिसको से आदिवासी समाज के लोगों ने महराजपुर नहर के पास चक्का जाम किया था, जिसको समझाईज देके खुलवाया गया है, जब भर्या फर्यादी एफाईया के लिए ठाने आ रहे थे, उस समय बीड में से किसी वेक्ति दौरा अचानक पत्राव कर दिया गया था, किसी प्रकार का कोई बल का प्रयोग पुलिस दौरा नहीं किया गया है, फर्यादी की रिपोर्ट पे मामला पंजीबत कर लिया गया है एफ पूप्ढू कर दोनांक पूरा नहीं किसी घर भर्योग भर्योग प्रकार को आ रहे हैं